Gobi keema बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गोभी को बड़े बड़े पीसेस में ब्लांच करके उसको गर्म पानी में नमक डालकर दो तीन मिनट के लिए रख दिया था। अब उसको सुखाकर मैंने चॉपर से क्रश कर लिया है। अब एक पैन के अंदर मैंने two three table spoon oil लिया है। अब इसके अंदर मैंने क्रश की हुई गोभी को उसका कच्चापन दूर करने तक मैंने उसको यहाँ सोटे किया है। अब उसी पैन के अंदर मैंने वापस दो तीन टेबल स्पून ऑयल लिया है। अब इसके अंदर हम कुछ खड़े मसाले, दो दालचीनी, दो छोटी इलायची, थोड़ा सा जीरा और यहाँ पे मैंने डेढ़ इंच अदरक को ग्रेट करके और दो हरी मिर्ची को चॉप करके ऐड किया है। अब इसके अंदर दो चॉप्ड अनियन हम ऐड करेंगे और यहाँ पे उसका, उसको थोड़ी की देर तक सोटे करेंगे। अब इसके अंदर मैंने यहाँ पे फ्रोज़न मटर आधा कप ऐड किया है। आप चाहो तो यहाँ पे फ्रेश मटर को बॉईल करके ऐड कर सकते हो। अब इसके अंदर मैंने यहाँ पे तीन टमाटर को फाइनली चॉप करके ऐड कर दिया है। अब इसके अंदर हम नमक ऐड करेंगे और इसको मिला देंगे। अब कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने वन टेबल स्पून धनिया powder, half table, half tea spoon लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी। यहाँ मैंने हल्दी थोड़ी कम यूज़ की है। अब इसको मिक्स कर देंगे और कवर करके हम यहाँ पे ऑयल रिलीज़ होने तक इसको कुक करेंगे। यहाँ हमारे टमाटर ये कुक हो चुके हैं। अब इसको हम मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर हम one teaspoon kitchen king masala add करेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। अब इसके अंदर हम यहाँ पे सोटे की हुई गोभी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसको मिक्स होने, मिक्स करने के बाद में हम इसके अंदर इसको कवर करके पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे और वापस से इसको मिक्स करेंगे। यहाँ हमारी गोभी पक चुकी है। अब इसके अंदर लास्ट में हम हाफ टी स्पून गरम मसाला और ऐड करेंगे और इसको धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे। यहाँ हमारा gobi keema बनके तैयार है। आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। Please like, share and subscribe my channel for more recipes.